आज मैं बना रही हूँ Cafe स्टाइल कॉफ़ी घर पे। बहुत ही आसान तरीके से एकदम परफेक्ट, बिना मशीन के, बिना फ़िल्टर के घर पे कॉफ़ी बनाएँगे। जब आपके घर पे कोई मेहमान आ रहे हों तो फटाफट से आप इस तरीके से बहुत सारी कॉफ़ी घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लेते हैं एक मिक्सचर जार। इसमें हम डाल देते हैं चार चम्मच कॉफ़ी का पाउडर। तो मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ, उसके हिसाब से मैंने चार चम्मच कॉफ़ी का पाउडर लिया है और इसमें डाल देते हैं छः चम्मच चीनी। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हों उसके हिसाब से आप इसमें कॉफ़ी डाल सकते हैं। मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ तो चार चम्मच डाला है और इसके बाद इसको एक बार इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोनों चीज़ों को। और अब हम इसमें डालेंगे दो आइस क्यूब और इसका ढक्कन बंद करके इसे एक मिनट के लिए मिक्सी में चला लेंगे। थोड़ा सा रुक रुक के चलाएँगे, लगातार नहीं चलाएँगे। और उसके बाद हम इसको चेक कर लेते हैं एक मिनट चलाने के बाद। तो ये देखिए, इसका जो हल्का सा इस तरीके से इसका टेक्सचर आ गया है तो हम इस तरीके से ये हो गया। तो इसके बाद हम इसमें एक आइस क्यूब और डाल देते हैं। इसके बाद हम इसे दो मिनट के लिए फिर से मिक्सी में चलाएँगे। दो मिनट चलाएँगे, लेकिन लगातार नहीं चलाना है, रुक रुक के हमें इसे चलाना है। दो कुछ सेकंड से चलाना है, फिर कुछ देर के लिए रुक जाना है। तो इस तरीके से ये देखिए। और अब हम इसमें कुछ नहीं डालेंगे, बस इसी तरीके से हम इसको दो से तीन मिनट के लिए फिर से मिक्सी में चला लेंगे। लेकिन लगातार नहीं चलाना है, हम इसे रुक रुक के चलाना है। थोड़ी देर मिक्सी को चलाना है, थोड़ी देर रोक लेना है। तो ये देखिए, इस तरीके से ये हमारा कॉफ़ी का पेस्ट बन के तैयार हो गया है, एकदम परफेक्ट। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये कॉफ़ी हमारी बनेगी। तो इसे हम एक मिनट फिर से मिक्सी में चला लेते हैं। और काफ़ी गाढ़ा और एकदम क्रीमी सा ये झाग कॉफ़ी वाली बन गई हमारी, जो ये पेस्ट है देखें। और इसका कलर देखें बहुत ही लाइट हो गया है। और अब हम ले लेते हैं कप जिसमें हमें कॉफ़ी बनानी है। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच ये कॉफ़ी का पेस्ट जो हमने बना के तैयार किया था। और आपको ज़्यादा कॉफ़ी पसंद है तो आप इसमें तीन चम्मच डाल दीजिए। और उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं एकदम गर्मा गर्म दूध। तो मैंने दूध गर्म करने के लिए रख दिया था, दूध बिल्कुल अच्छे से उबला हुआ है। इसके बाद हम इसमें दूध डालेंगे। ये देखिए, इसमें इतना झाग बन गया है ये। और इसके ऊपर से हम एक एक चम्मच फिर से ये कॉफ़ी का पेस्ट डाल देते हैं। बहुत ही झटपट बनने वाली, थोड़ा सा ऊपर से मैंने कॉफ़ी का पाउडर डाल दिया है जो दिखने में बहुत सुंदर दिखती है और ये हमारी कॉफ़ी बनके तैयार है।